Hello and welcome to 100% marks. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्लास टेंथ का सेकेंड चैप्टर जिसका नाम है acid bases and salts. तो चलिए शुरू करते हैं। आपने acid bases और सॉल्ट्स का एग्जाम्पल अपने डे टू डे लाइफ में देखा ही होगा। जैसे कि acids को हम यूज़ करते हैं कई जगहों पर, जैसे मिल्क में प्रेजेंट होता है लैक्टिक एसिड, वो भी हम कंज्यूम करते हैं। विनेगर में प्रेजेंट होता है एसिटिक एसिड, वो भी हम कंज्यूम करते हैं। उसी तरीके से जब कोल्ड ड्रिंक बॉटल्स को ओपन किया जाता है तो उससे एक झाग जैसा सब्सटेंस बाहर निकलता है जो कि कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का मिक्सचर होता है, वो होता है कार्बोनिक एसिड। उसी तरीके से बेसिस का भी कई एग्जाम्पल्स आप देखते हैं, जैसे कि सोप में बेसिस प्रेजेंट होता है, टूथपेस्ट बनाने के लिए बेस का इस्तेमाल किया जाता है, डिटर्जेंट बनाने के लिए भी बेसिस का यूज़ किया जाता है। और common salt जो हम अपने मोस्ट ऑफ the dishes में यूज़ करते हैं, जैसे कि बिना नमक के कोई भी खाना, अ, बेकार होता है, तो वो नमक जो हम खाते हैं, जो सॉल्ट हम कंज्यूम करते हैं, वो सॉल्ट का एग्जाम्पल है। common salt कहते हैं उसे, उसका केमिकल फार्मूला होता है NaCl। तो आप अपने आसपास देखेंगे तो आपको बहुत सारा acid bases और सॉल्ट का एग्जाम्पल दिखेगा। आपने जूनियर क्लासेस में एसिड और बेसिस का डेफिनेशन पढ़ा होगा। जूनियर क्लासेस में acids को डिफाइन किया गया है एज अ केमिकल सब्सटेंस जो कि टेस्ट में सार होते हैं, मतलब टेस्ट में खट्टे होते हैं। उसी तरीके से बेसिस को डिफाइन किया गया है एज अ केमिकल सब्सटेंस जो टेस्ट में बिटर होते हैं, मतलब टेस्ट में कड़वे होते हैं, and they are slippery to touch. तो चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं acids एंड बेसिस का। तो यहाँ पर आप कुछ एग्जाम्पल्स देख सकते हैं। यहाँ पर acids में आप देखेंगे तो हाइड्रोजन एटम आपको कॉमन दिखेगा। उसी तरीके से बेसिस में अगर आप देखेंगे तो आपको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन OH कॉमन दिखेगा। तो ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए क्योंकि जब acids को पानी में डिसॉल्व किया जाता है, वाटर में डिसॉल्व किया जाता है, तो वो वाटर में जाने के बाद खुद को ब्रेक कर लेते हैं। स्पेसिफिकली कहा जाए तो खुद को वो डिसोसिएट कर लेते हैं और आयंस प्रोड्यूस करते हैं। और इन आयंस में hydrogen ion, H plus ion common होता है सारे acids में। उसी तरीके से जब बेसिस को पानी में डिसॉल्व किया जाता है तो वो भी खुद को डिसोसिएट कर लेते हैं और बनाते हैं OH माइनस आयंस, जिसको कहा जाता है hydroxide ions. H plus ions जो कि acids प्रोड्यूस करते हैं, वो H plus ions water molecule के साथ कंबाइन करके H3O plus ion बनाते हैं, जिसको हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। तो इस बेसिस पर हम acids और बेसिस को नए तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, जो कि उसका अप्रोप्रिएट डेफिनेशन होगा। तो acids को कैसे डिफाइन करेंगे? Acids ऐसे केमिकल कंपाउंड्स होंगे जो कि वाटर में डिसॉल्व होने के बाद प्रोड्यूस करेंगे H3O plus ions.
उसी तरीके से बेसिस को कैसे डिफाइन किया जाएगा? बेसिस होंगे ऐसे केमिकल कंपाउंड्स जो कि वाटर में डिसॉल्व होने के बाद बनाएंगे OH minus ions. Acid and bases के डेफिनेशन के बाद अब चलिए बढ़ते हैं सॉल्ट पे। सॉल्ट के डेफिनेशन को समझने के लिए हमें एक रिएक्शन जानना होगा जो आपने जूनियर क्लासेस में पढ़ी हुई है। तो इस रिएक्शन में आप देख सकते हैं कि acids और बेसिस कंबाइन करके बना रहे हैं सॉल्ट एंड वाटर। तो इस रिएक्शन को neutralisation reaction भी कहा जाता है क्योंकि इसमें एसिड और बेसिस के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर दिया जाता है, दोनों के इफेक्ट को नलीफाई कर दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है और बनाया जाता है दो न्यूट्रल प्रोडक्ट जो कि होते हैं सॉल्ट एंड वाटर। तो NaCl जो आप यहाँ पर देख रहे हैं वो एक सॉल्ट है, न्यूट्रल प्रोडक्ट है neutralisation reaction का। तो इस रिएक्शन के बेसिस पर, इस कॉन्सेप्ट के बेसिस पर हम सॉल्ट कैसे डिफाइन करेंगे? सॉल्ट होगा न्यूट्रल प्रोडक्ट जो कि हमें neutralisation reaction के दौरान मिलता है, जब वो neutralisation reaction होता है एक एसिड और एक बेस के बीच में। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल है NaCl। अब अगर एसिड और बेसिस आपके सामने रखे हुए हो तो आप उसको पहचानेंगे कैसे कि कौन सा एसिड है और कौन सा बेस? तो इसके लिए आप अपने जूनियर क्लासेस में पढ़कर आए हैं कि acids का टेस्ट होता है सार और बेसिस का टेस्ट होता है बिटर। लेकिन क्या ये बहुत सेफ है कि हम acids को एक्चुअली टेस्ट करें? नहीं, क्योंकि acids एंड बेसिस दोनों ही कोरोजिव होते हैं। कोरोजिव का मतलब कि उसके कांटेक्ट में आने से हमारा स्किन जल सकता है, तो टेस्ट करना तो बहुत दूर की बात है, हम उसे टेस्ट तो बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, वो बिल्कुल भी सेफ नहीं होगा। तो हमें क्या करना चाहिए? उसके लिए हमारे पास एक सोल्यूशन है कि हम लोग एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस के बारे में सोच सकते हैं जो कि एसिड और बेसिस को डिटेक्ट करने में या उनमें अंतर बताने में मदद करे। तो ऐसे केमिकल सब्सटेंस को कहा जाता है इंडिकेटर। तो इंडिकेटर क्या हुआ? इंडिकेटर होता है एक ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो कि एक डाई जैसा होता है, एक कलर्ड सब्सटेंस होता है, जिसको एसिडिक या बेसिक सॉल्यूशन में डालने से वो कलर चेंज शो करता है, मतलब कि उसका कलर ओरिजिनल कलर से बदल जाता है, कुछ अलग कलर वो दिखाता है। तो ऐसे सब्सटेंसेस को हम इंडिकेटर कहते हैं। अब इंडिकेटर होते कितने टाइप के हैं और इंडिकेटर के क्या-क्या examples हैं, तो चलिए देखते हैं। इंडिकेटर होते हैं दो टाइप के, natural indicator and synthetic indicator. अब ये नेचुरल सिंथेटिक मतलब, नेचुरल मतलब ऐसे indicators जो कि हमें डायरेक्टली नेचर से मिले, मतलब कि वो प्लांट या एनिमल प्रोडक्ट से हमें मिलते हैं, मतलब नेचर प्रोडक्ट होता है, नेचुरल प्रोडक्ट होता है वो। उसी तरीके से synthetic indicator मतलब ऐसा इंडिकेटर जो कि केमिकली प्रोड्यूस किया गया हो, मतलब कि जिसमें प्लांट या एनिमल प्रोडक्ट ना हो, वैसे synthetic indicators होते हैं। तो चलिए examples देखते हैं। Examples में natural indicator का एग्जाम्पल होता है litmus, जो कि आपने पहले सुना होगा, और turmeric, हल्दी, जो कि किचन में बहुत से खानों में हम लोग यूज़ भी करते हैं। उसी तरीके से synthetic indicator का एग्जाम्पल भी आपने सुना हो, सुना ही होगा कहीं ना कहीं। आ, उसका एग्जाम्पल है phenolphthalein एंड methyl orange. तो चलिए अब इसके कलर चेंजेस के बारे में देखते हैं और समझते हैं कि क्या-क्या कलर चेंजेस ये एसिडिक एंड बेसिक सोल्यूशन में दिखाएंगे। इन सारे एग्जाम्पल्स में हमें तीन एग्जाम्पल्स पे ज़्यादा फोकस करना है जो कि NCERT सिलेबस के अकॉर्डिंग है, जो कि है litmus, phenolphthalein and methyl orange. तो इसके बेसिस पे आप यहाँ पर एक टेबल देख सकते हैं जिसके फर्स्ट कॉलम में आपको उसके ओरिजिनल न्यूट्रल कलर के बारे में बताया गया है, मतलब कि जब वो कोई एसिड या बेस, बेस के कांटेक्ट में नहीं होगा तो उसका कलर क्या होगा। तो आप इस टेबल में देख सकते हैं कि कौन से इंडिकेटर का क्या कलर होना चाहिए। और जब वो एसिड के कांटेक्ट में आएगा तो सेकंड कॉलम में आप देख सकते हैं कि उसका क्या-क्या कलर वो चेंजेस शो कर सकता है। और थर्ड कॉलम में आप देख सकते हैं कि जब वो बेस के कांटेक्ट में आएगा तब उसका कलर चेंज क्या होना चाहिए। तो इस टेबल को आपको याद करना होगा क्योंकि ये कलर चेंजेस के हिसाब से ही आप फिर पता कर पाएंगे कि कौन सा सब्सटेंस एसिड है और कौन सा सब्सटेंस बेस और कौन सा सब्सटेंस न्यूट्रल है। तो इस टेबल को अच्छे से समझने के लिए NCERT में एक एक्टिविटी है, एक्टिविटी 2.1, जो कि NCERT के इस चैप्टर का फर्स्ट एक्टिविटी है। तो उस एक्टिविटी को हम समझेंगे ताकि ये टेबल हमें और अच्छे से समझ में आए। तो चलिए एक्टिविटी देखते हैं। इस एक्टिविटी में आपको टोटल 9 सैम्पल्स दिए गए हैं केमिकल्स के, जिसमें कि कुछ acids हैं और कुछ बेसेस। तो हम लोग इन सारे acids एंड बेसेस के सैम्पल को हमें उसे इंडिकेटर के मदद से डिटेक्ट करना है कि कौन सा एसिड है और कौन सा बेस है और क्या-क्या कलर चेंजेस हैं। ये करना है हमें इस एक्टिविटी में। और हमारे पास indicators हैं चार टाइप के। दो टाइप के indicators हैं लिटमस सोल्यूशन, एक है रेड लिटमस सोल्यूशन और दूसरा है ब्लू लिटमस सोल्यूशन। हम रेड लिटमस और ब्लू लिटमस क्यों कह रहे हैं? क्योंकि आप लेबोरेटरीज में देखेंगे तो लिटमस सोल्यूशन कभी भी अपने पर्पल फॉर्म में नहीं दिखता है, वहाँ पर हमेशा लिटमस सोल्यूशन या तो रेड कलर के सोल्यूशन में मिलता है या तो ब्लू कलर के सोल्यूशन में आपको मिलता है। तो ये दो कलर्स में अवेलेबल होते हैं। और दूसरा आप यहाँ पर देखेंगे फिनोफ्थलीन और लास्ट आप यहाँ पर देखेंगे methyl orange. तो ये सारे indicators हमारे पास हैं और टोटल 9 सैम्पल्स हैं acids एंड बेसेस के। इनको हमें टेस्ट करके देखना है विथ ऑल these indicators. तो हम यहाँ पर सारे सैम्पल्स नहीं डिस्कस करेंगे, अदरवाइज़ ये वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा। हम यहाँ पर सिर्फ दो सैम्पल्स के बारे में डिस्कस करेंगे क्योंकि बाकी सारे सैम्पल्स इन दो एग्जाम्पल से बहुत ही सिमिलर है, एक जैसे हैं। तो एक समझा देने से बाकी सारे एग्जाम्पल्स आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फर्स्ट सैंपल है HCl का, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो इसको जब हमें टेस्ट करना है तो कुछ अमाउंट ऑफ हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमें टेस्ट ट्यूब में फिल करना है और वन ड्रॉप ऑफ इंडिकेटर हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट इंडिकेटर है रेड लिटमस सोल्यूशन। तो रेड लिटमस सोल्यूशन का वन ड्रॉप हम HCl में डालेंगे और कुछ देर के बाद हम कलर चेंज देखने का कोशिश करेंगे। तो इस केस में आपको कोई कलर चेंज नहीं दिखेगा, रेड लिटमस सोल्यूशन रेड ही रह जाएगा, कोई कलर चेंज नहीं होगा इस केस में। वो इसीलिए क्योंकि लिटमस का ओरिजिनल कलर एसिडिक मीडियम में होता है रेड, एसिड्स में जाने के बाद लिटमस का कलर ही होता है रेड, और यहाँ पर जो हम लिटमस सोल्यूशन ले रहे हैं वो पहले से ही रेड है, तो वो जो एक पहले से ही रेड है वो और कितना रेड होगा, वो रेड ज़्यादा नहीं हो सकता, जितना वो रेड है वो ऑलरेडी रेड है। इसीलिए यहाँ पर हम कोई भी दूसरा कलर अपीयर होता हुआ नहीं देख रहे हैं, क्योंकि लिटमस सोल्यूशन फिर से एसिडिक मीडियम में ही डाला गया है, इसलिए उसका कलर रेड ही रहेगा, कोई चेंज आप नहीं देखेंगे। सेकेंड इंडिकेटर है blue litmus solution. Blue litmus solution का जब एक ड्रॉप HCl में डाला जाएगा तो उसका कलर आप देखेंगे चेंज हो जाएगा फ्रॉम ब्लू टू रेड। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि एसिडिक मीडियम में लिटमस का कलर होता है रेड, इसीलिए ब्लू कलर चेंज हो जाता है इनटू रेड, इंडिकेटिंग कि जो सब्सटेंस आप टेस्ट कर रहे हैं वो क्या है, वो एक एसिड है। उसी तरीके से जब हम इसको फिनोफ्थलीन से टेस्ट करने की कोशिश करते हैं, फिनोफ्थलीन का एक ड्रॉप जब हम HCl में डालते हैं तो फिनोफ्थलीन अपना कलर चेंज करके बना देता है इनटू कलरलेस। कलरलेस का मतलब होता है कि वो ट्रांसपेरेंट हो जाता है, कलरलेस में चेंज हो जाता है, उसका कोई कलर बचता नहीं है। उसी तरीके से जब हम methyl orange से एसिड को टेस्ट करते हैं तो methyl orange अपना कलर चेंज करके बना लेता है into pink colour. Pink colour से ये पता चलता है कि जो सब्सटेंस आप टेस्ट कर रहे हैं वो मिथाइल ऑरेंज के वजह से पिंक कलर में बदल गया, जिससे कि वो एक एसिड के प्रेजेंस को इंडिकेट करता है। तो जैसे HCl के केस में हम लोगों ने इतना सारा कलर चेंजेस देखा विथ डिफरेंट indicators, उसी तरीके से बाकी एसिड्स भी इस तरीके का कलर चेंज दिखाएंगे विद these indicators, जिसका एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसी तरीके से नेक्स्ट जो इस एक्टिविटी का पार्ट है जिसमें हमें बेसिस को टेस्ट करना है, तो यहाँ पर जो बेस हम यूज़ करने वाले हैं वो है NaOH, sodium hydroxide. Sodium hydroxide को हम फर्स्ट इंडिकेटर से टेस्ट करेंगे जो कि है red litmus solution. Red litmus solution का जब एक ड्रॉप NaOH में डाला जाएगा तो उसका कलर चेंज हो जाएगा इनटू ब्लू कलर। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि लिटमस का कलर हमेशा ब्लू होता है इन अ बेसिक मीडियम। वो बेसिस के प्रेजेंस प्रेजेंस में अपना कलर चेंज कर लेता है इनटू ब्लू कलर, इसीलिए रेड कलर चेंज हो जाता है ब्लू कलर में।
नेक्स्ट जो इंडिकेटर हम यहाँ पर यूज़ करेंगे वो है blue litmus solution. Blue litmus solution जब NaOH में डाला जाएगा तो ब्लू कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होगा, ब्लू कलर ब्लू कलर ही रहेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी ब्लू है तो बेस के प्रेजेंस में तो वो ब्लू रहेगा ही, उसमें और कोई अलग से कलर चेंज हम नहीं देखेंगे। जैसा कि हम लोगों ने HCl के केस में भी देखा था कि रेड कलर रेड कलर ही रहता है, तो इस तरीके से यहाँ पर ब्लू कलर ब्लू कलर ही रहेगा, यहाँ पर कोई चेंज हम नहीं देखेंगे। नेक्स्ट इंडिकेटर जो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं वो है फिनोफ्थलीन। फिनोफ्थलीन का जब एक ड्रॉप NaOH में डाला जाता है तो उसका कलर चेंज हो जाता है इनटू पिंक कलर। तो पिंक कलर के अपीयरेंस से हम ये पता कर सकते हैं कि जो सब्सटेंस हम टेस्ट कर रहे हैं वो है बेस। नेक्स्ट इसके बाद जो इंडिकेटर, जो लास्ट इंडिकेटर हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं वो है methyl orange. Methyl orange के एक ड्रॉप डालने से NaOH उसके कलर को बदल देता है इनटू येलो कलर। तो येलो कलर के अपीयरेंस से हम ये पता कर सकते हैं कि जो सब्सटेंस आप टेस्ट कर रहे हैं वो एक बेस है। तो जैसे हम लोगों ने NaOH के केस में इतना सारा कलर चेंजेस देखा, उसी तरीके से आप दूसरे बेसिस को भी अगर टेस्ट करेंगे तो सिमिलर कलर, कलर चेंजेस आपको देखने को मिलेगा, तो जिसका एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट जो टाइप का इंडिकेटर हमें पढ़ना है वो एक स्पेशल टाइप का इंडिकेटर है जो कि कलर चेंज तो नहीं दिखाता लेकिन स्मेल में चेंज दिखाता है। वो स्मेल से रिलेटेड इंडिकेटर है। तो ऐसे indicators को कहा जाता है ओल्फैक्टरी indicators. तो ओल्फैक्टरी indicators को कैसे डिफाइन करेंगे? ओल्फैक्टरी indicators ऐसे indicators होते हैं जो कि एसिडिक और बेसिक मीडियम में स्मेल में चेंज दिखाते हैं, एक कैरेक्टरिस्टिक स्मेल प्रोड्यूस करते हैं। तो इसका एक common example है ऑनियन। उसी तरीके से दूसरा एग्जाम्पल है वेनिला एक्सट्रैक्ट, मतलब कि जो वेनिला एसेंस केक में यूज़ होता है वो भी एक तरीके का ओल्फैक्टरी इंडिकेटर है। तो इसके स्मेल में जो चेंजेस हम देखते हैं इसको हम प्रैक्टिकली कैसे समझ सकते हैं? इसको समझने के लिए NCERT में दो एक्टिविटीज़ दी गई हैं, एक्टिविटी 2.2 एंड एक्टिविटी 2.3। इन दोनों एक्टिविटीज़ को समझ लेने के बाद हमें ये ओल्फैक्टरी indicators प्रैक्टिकली समझ में आ जाएगा कि इसका यूज़ कहाँ है और कैसे है। तो चलिए समझते हैं। फैक्ट्री indicators जैसे कि ऑनियन को इस्तेमाल करके टेस्ट करना है acids and bases का सैंपल। तो इसको करने के लिए सबसे पहले आपको स्लाइस्ड ऑनियन, प्याज को काट कर एक बैग में रखना है और उसमें कुछ कपड़े के टुकड़े आपको रख देने हैं। एटलीस्ट टू क्लॉथ स्ट्रिप्स आपको उसमें डालना है और उसको अच्छे से बांध कर रेफ्रिजरेट कर देना है रात भर के लिए। और नेक्स्ट डे जब आप उस बैग को निकालेंगे तो उसके बाद जो कपड़े के टुकड़े आपने उसमें डाले हैं उन कपड़े के टुकड़ों को आपको अच्छे से स्मेल करना है कि उसमें किसका स्मेल आ रहा है, तो डेफिनेटली उससे ऑनियन का स्मेल आएगा। उसके बाद आपको उन क्लॉथ स्ट्रिप्स को एक सरफेस पर बिछाकर, एक क्लीन सरफेस पर बिछाकर उस पर एच सी एल का एक ड्रॉप और एन ए ओ एच का एक ड्रॉप दोनों में अलग-अलग से पोर करना है और उसके बाद उसको अच्छे से वाटर से रिंस कर लेना है, धो लेना है। उसके बाद फिर आपको फिर से उसका स्मेल चेक करना है कि कपड़ों में क्या अभी भी ऑनियन की स्मेल आ रही है या नहीं। तो आप देखेंगे कि जिस क्लॉथ स्ट्रिप में आपने एच सी एल पोर किया था उसमें अभी भी ऑनियन का कैरेक्टरिस्टिक स्मेल आएगा और जिसमें आपने एन ए ओ एच डाला था उसमें स्मेल नहीं आएगा। तो इससे ये प्रूव हम कर सकते हैं कि बेसिस के पास वो एबिलिटी है कि वो एक ओल्फैक्टरी इंडिकेटर के स्मेल को डिस्ट्रॉय कर सकता है, वो ऑनियन के स्मेल को ख़त्म कर सकता है, लेकिन acids are not capable of destroying the smell. Acids H C L smell को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाता है और ऑनियन का स्मेल अभी भी क्लॉथ से आपको मिलता रहता है। तो ये हम समझ रहे हैं इस एक्टिविटी से। एक्टिविटी 2.3 में हमें acids and bases के सैंपल को टेस्ट करना है विद अ ओल्फैक्टरी इंडिकेटर जो कि है वेनिला एक्सट्रैक्ट। वेनिला एक्सट्रैक्ट मतलब वेनिला एसेंस। तो वेनिला एसेंस के कुछ ड्रॉप्स को आपको एच सी एल और एन ए ओ एच में डालना है जो कि एक टेस्ट ट्यूब में लिए गए हैं, और उन टेस्ट ट्यूब्स में वेनिला एक्सट्रैक्ट डालने के बाद उनको अच्छे से आपको शेक करना है ताकि वेनिला एक्सट्रैक्ट पूरी तरीके से एसिड और बेस में मिक्स हो जाए। सिंस वेनिला एक्सट्रैक्ट का एक बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक प्लेजेंट स्मेल होता है जो कि आपको केक या किसी भी कन्फेक्शनरी में मिलता है, तो वही स्मेल अगर दोनों टेस्ट ट्यूब से आता है तो हम देखेंगे कि ये ओल्फैक्टरी इंडिकेटर काम नहीं कर रहा है। तो हमें ये कैरेक्टरिस्टिक स्मेल महसूस करने का कोशिश करना है दोनों टेस्ट ट्यूब से। तो जब हम एच सी एल वाले टेस्ट ट्यूब को स्मेल करेंगे तो वहाँ पर अब भी वेनिला एक्सट्रैक्ट का स्मेल आएगा, और अगर हम एन ए ओ एच वाले टेस्ट ट्यूब को स्मेल करेंगे तो वहाँ पर वेनिला एक्सट्रैक्ट का स्मेल आपको नहीं मिलेगा। इससे ये पता चल रहा है कि वेनिला एक्सट्रैक्ट जो कि एक ओल्फैक्टरी इंडिकेटर है, इसके स्मेल को एन ए ओ एच ने कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया, ख़त्म कर दिया, लेकिन एच सी एल वेनिला एक्सट्रैक्ट के स्मेल को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाया। तो ये एक तरीके का डिफरेंस बताने का तरीका है जिससे कि आप स्मेल के बेसिस पर डिफरेंस बता सकते हैं कि कौन सा एसिड है और कौन सा बेस है। जो वेनिला एक्सट्रैक्ट के स्मेल को डिस्ट्रॉय कर पा रहा है वो होगा बेस, और जो वेनिला एक्सट्रैक्ट के स्मेल को डिस्ट्रॉय नहीं कर पा रहा है और अब भी वेनिला एक्सट्रैक्ट का स्मेल आ रहा है वो होगा एसिड।
तो एक तरीके से इससे हम ये भी समझ रहे हैं कि सिंस बेसिस आराम से किसी भी टाइप के कैरेक्टरिस्टिक स्मेल को डिस्ट्रॉय कर पाते हैं, तो वो भी एक रीज़न है कि बेसिस का इस्तेमाल किया जाता है for preparation of soap and detergent, और acids का इस्तेमाल नहीं किया जाता है क्योंकि वो किसी भी टाइप के स्मेल को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाते हैं। तो ये तो था second chapter acid bases and salts का फर्स्ट पार्ट। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं, हमारा काम पसंद आ रहा है, तो लाइक करना ना भूलें। इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है ताकि हम ऐसे ही वीडियोस लगातार बना पाएँ। एंड शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ताकि हमारा ये काम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी आगे वीडियोस हम पोस्ट करेंगे वो आप तक सबसे पहले पहुंचे। Till then, keep learning, happy learning.